डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का KSD Maths Classes में स्वागत है। आज हम इस वीडियो लेक्चर के अंदर एक कर्व को ट्रेस करने जा रहे हैं और इस कर्व का इक्वेशन क्या है, x into x minus two a into y square equal to a square into x minus a और into x minus three a. Okay, तो इसको ट्रेस करना है। तो ट्रेसिंग में सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, सिमेट्री। सिमेट्री, तो सिमेट्री के अंदर मैंने आपको बताया था सिक्स पॉइंट हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। पहला पॉइंट क्या होता है इसके अंदर, y की पावर्स को देखिए आप, y की पावर्स कैसी हैं, इवन। तो आप क्या लिखो, all the powers of y are even, तो it means given curve is symmetrical about x axis. दिया गया वक्र x अक्ष के सापेक्ष सममित है, ठीक है, सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस। तो इसका मीनिंग क्या है, हमारे पास एक सिमेट्री है, नंबर वन। उसके बाद फिर मैंने क्या कहा था, x की पावर देखिए आप, तो देखो x को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो पहली पावर दो बनेंगी, फिर यहाँ पर क्या है कि x की पावर वन, तो इसका मीनिंग क्या है, all the powers of x are not even, x की सभी घातें सम नहीं है, इसलिए y x के रिस्पेक्ट सिमेट्री नहीं होगी। तो ये नहीं है, बट आपको लिखना है एग्जाम के अंदर, ध्यान देना आप ऐसे कांटे लगा के मत आया ना वन टू थ्री फोर फाइव आप लिखोगे, इसका मतलब क्या है, सिमेट्री नहीं है। मैंने फर्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही क्लियर लिखा था, आप उसको देखिए, उसके अंदर जो मैंने बताया था सारा एक पेज के ऊपर लिखो। जब भी हम इसका क्वेश्चन एग्जाम के अंदर सॉल्व करेंगे वो सारी बातें अपने को लिखनी है, ओके। इसके बाद नंबर थर्ड देखो, अगर दोनों पॉइंट यस हों, दो सिमेट्रीज हों हमारे पास, तब थर्ड सिमेट्री होती है, अदरवाइज थर्ड सिमेट्री नहीं होगी। तो इसका मतलब क्या है, given curve is not symmetrical about both axes at same time, यानी कि एक सिमेट्री है हमारे पास, दूसरी नहीं है, तो इसका मतलब क्या होगा, given curve is not symmetrical about both axes at same time, okay. तो अब इसके बाद क्या होगा, नंबर फोर, नंबर फोर के अंदर हम लोग क्या करते हैं, x और y को इंटरचेंज करना, x के स्थान पर y पुट करना, y के स्थान पर x पुट करना। ऐसा करेंगे तो क्या होगा, देखो आप, y आ जाएगा एक दो तीन चार, ठीक है, चार जगह पर वाई आ जाएगा और एक जगह पर एक्स रहेगा, तो इसका मतलब क्या होगा, चेंज। तो कर्व चेंज, कर्व चेंज होने का मतलब क्या होगा, y इक्वल टू एक्स के रिस्पेक्ट सिमेट्री नहीं है, तो चार नंबर पॉइंट भी नहीं है अपने पास। इसके बाद फिर पाँच नंबर पॉइंट के अंदर हम लोग क्या करते हैं, x को माइनस वाई और y को minus x at same time put करना। तो ऐसा करने के बाद भी क्या होगा, देखो आप, कर्व चेंज होगा, वक्र के समीकरण में परिवर्तन होता है, Equation of curve is change. तो इसका मीनिंग क्या हो गया, इसका मीनिंग हो गया there is no symmetry about y equal to minus x, y equal to minus x के लिए सिमेट्री नहीं है। और नंबर सिक्स, छः नंबर के अंदर क्या होता है, x को माइनस एक्स और y को माइनस वाई पुट करना, x को माइनस एक्स वाई को माइनस वाई, तो देखो आप क्या होगा, यहाँ माइनस आएगा, यहाँ माइनस आएगा, बाहर माइनस कॉमन लेंगे, अंदर प्लस हो जाएगा, साइन चेंज हो गया। ठीक है, ऐसे राइट हैंड साइड के अंदर भी क्या होगा, माइनस कॉमन आने के बाद माइनस दोनों में से कॉमन आएगा, ठीक है, तो ये भी प्लस हो जाएगा। तो इसका मीनिंग क्या है, इक्वेशन ऑफ कर्व चेंज, वक्र के समीकरण बदलेगी, ऐसा लिख देना आप, ऐसा करने पर वक्र की समीकरण बदलती है। तो इसका मतलब क्या होगा, there is no symmetry in opposite quadrants. ठीक है, अर्थात पहले और तीसरे पाद में, दूसरे और चौथे पाद में दिया गया वक्र सममित नहीं होगा। तो ये तीन सिमेट्री नहीं है, कहने का मतलब लगातार वक्र चेंज हो रहा है, कर्व की इक्वेशन बदल रही है, इसमें से कोई भी सिमेट्री नहीं है तीनों में से। ओके, तो हमारे पास सिर्फ एक सिमेट्री है, कौन सी, with respect to x axis, because y की पावर क्या है, सम है इसके अंदर। ओके, तो इसके बाद फिर आइए आप ओरिजिन, मूल बिंदु, तो लिखो आप ओरिजिन, सेकंड पॉइंट होता है ये फर्स्ट होता है। ठीक है, तो ओरिजिन का मतलब क्या होगा, हम x के स्थान पर जीरो पुट करेंगे, y के स्थान पर जीरो पुट करेंगे, किसके अंदर, in equation first, in equation first, समीकरण एक के अंदर। तो ऐसा करने के बाद क्या होगा, देखो आप, ऐसा करते ही लेफ्ट हैंड साइड जीरो बनेंगी, ठीक है, बट राइट हैंड साइड देखो आप, राइट हैंड साइड हमारे पास बन रही है यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, दैट इज ये बनेगा हमारे पास a square into minus a into minus three a. क्यों, एक्स के स्थान पर जीरो पुट करना, ठीक है, तो राइट हैंड साइड की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी four a raise the power four, that is left hand side is not equal to right hand side at zero zero. तो आप लोग लिख देना कि जीरो जीरो पर लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर नहीं है, इसलिए दिया गया वक्र मूल बिंदु से नहीं गुजरता। Given curve is not passing through origin, ठीक है, because left hand side is not equal to right hand side. फिर इसके बाद कौन सा पॉइंट आता है, टेंजेंट एट ओरिजिन, हेडिंग लगा दो आप, टेंजेंट एट ओरिजिन, मूल बिंदु पर स्पर्श रेखाएं, टेंजेंट एट ओरिजिन। तो अब आप क्या लिखोगे, मूल बिंदु से जा ही नहीं रहा तो मूल बिंदु पर स्पर्श रेखाएं नहीं होंगी, ऐसा लिख दो आप। ठीक है, given curve is not passing through origin, it means there are no tangent at origin. ठीक है, मूल बिंदु पर कोई स्पर्श रेखाओं का समीकरण नहीं मिलेगा। ओके, प्लीज़ ये लाइन लिख जरूर देना आप। और इसके बाद फिर हम क्या करते हैं, एसिम्प्टोट्स, अनंत स्पर्शियां ज्ञात करना। ठीक है, तो एसिम्प्टोट्स के लिए लिखो आप, तो सबसे पहले parallel to x axis, x अक्ष के समांतर, ठीक है, अनंत स्पर्शी ज्ञात करना। तो एक्स अक्ष के समांतर जब हम अनंत स्पर्शी ज्ञात करेंगे तो देखो आप एक्स की सबसे बड़ी पावर कितनी बनेगी, दो बनेगी यहाँ पर। तो लिखो आप पैरेलल टू एक्स एक्सिस, और मैंने क्या कहा था, कर्व को एक ही साइड में इकट्ठा कर लो आप, x into x minus two a into y square minus a square into x minus a into x minus three a equal to zero. ठीक है, तो अब आप देखिए जब हम parallel to x axis calculate करेंगे तो क्या करना होगा, एक्स की सबसे बड़ी पावर कितनी आएगी, मल्टीप्लाई करने के बाद दो और मल्टीप्लाई करने के बाद दो, तो क्या लिखोगे आप, एक्स स्क्वायर का गुणांक बराबर zero, coefficient of x square equal to zero put करना, और ऐसा करते ही क्या मिलेगा, asymptotes parallel to x axis. तो आप देखिए एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई में क्या बनेगा, एक तो आएगा वाई स्क्वायर और फिर माइनस यहाँ x into x x square, साथ में माइनस ए स्क्वायर होगा, इक्वल टू जीरो।
ठीक है, अगर प्रॉब्लम आ रही है तो आप इनका मल्टीप्लाई कर लो। मल्टीप्लाई करने के बाद आप देख लेना एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई में यही बनेगा। और इसको अगर हम जीरो के बराबर पुट करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, y square equal to a square, that is y equal to plus minus a. Okay, दो अनंत स्पर्शी आ गई, कौन कौन सी, y बराबर ए और y बराबर माइनस ए। फिर आ जाओ आप parallel to y axis, y x के समांतर अनंत स्पर्शियाँ, parallel to y axis, y x के समांतर अनंत स्पर्शी। क्या करना होगा, y की सबसे बड़ी पावर का गुणांक जीरो के बराबर रखना, coefficient of highest power of y equal to zero put करेंगे हम। तो y की हाईएस्ट पावर टू है यहाँ पर, तो क्या लिखोगे आप, y स्क्वायर का गुणांक बराबर जीरो, इंग्लिश में coefficient of y square equal to zero. तो y स्क्वायर के मल्टीप्लाई में क्या है, x into x minus two a equal to zero, that is x equal to zero and x minus two a equal to zero. तो यहाँ पर x इक्वल टू कितना देगा, टू ए आ जाएगा। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है, दो एसिम्प्टोट्स अपने को y x के पैरेलल मिलेंगे, कौन कौन सी, x equal to zero, itself y axis भी एसिम्प्टोट्स होगा कर्व की, और x equal to two a ये भी क्या होगा, अनंत स्पर्शी। यानी कि इन चारों कर्व को, एक ये हो गया, सेकंड ये हो गया, दो यहाँ पर है y equal to plus minus a, इन चारों लाइनों को दिया गया कर्व कहाँ पे टच करेगा, इन्फिनिटी के ऊपर, इनफाइनाइट के ऊपर। ओके, क्यों, अनंत स्पर्शी हैं। फिर इसके बाद आइए आप पॉइंट्स कैलकुलेट करना, पॉइंट्स कैलकुलेट करना। तो पॉइंट्स के लिए मैंने आपको क्या बताया था, और ये कौन सा नंबर हो गया इसका पॉइंट का, इसका नंबर हो गया फोर एसिम्प्टोट्स और फिफ्थ नंबर पॉइंट्स कैलकुलेट करना। ओके, तो पॉइंट्स कैलकुलेट करने के लिए बहुत ही सिंपल सा तरीका होता है, y एक साइड के अंदर और x दूसरी साइड के अंदर। तो देखो आप y स्क्वायर इक्वल टू हम लिख सकते हैं a square into x minus a into x minus three a upon x into x minus two a. Okay, y एक साइड के अंदर और x की टर्म एक साइड के अंदर, इस तरीके से लिखना। और अगले स्टेप के अंदर हम लोग क्या करेंगे, टेबल तैयार करेंगे।
तो टेबल के अंदर x और y की वैल्यू कैलकुलेट करना। ओके, तो अब देखो बहुत ही सिंपल, ऊपर जीरो बनाइए आप, तो x बराबर a पुट करेंगे तो भी जीरो हो जाएगा, x equal to three a put करेंगे तो भी जीरो हो जाएगा, y इक्वल टू जीरो आएगा, y इक्वल टू जीरो आएगा। और उसके बाद फिर क्या होता है, आप a और थ्री ए के बीच में वैल्यू पुट करो, आप टू ए पुट कर दो आप, देखो क्या हो रहा है टू ए पुट करने के बाद। अगर हम x की वैल्यू टू ए रखें तो ध्यान दो अपॉन में जीरो, और अपॉन में जीरो का मतलब क्या होगा, y equal to y square equal to infinite and y equal to plus minus infinite. Okay, और उसके बाद अगर हम यहाँ पर टू ए और थ्री ए के बीच में पुट करते हैं, टू ए और थ्री ए के बीच, यहाँ सबसे पहले आप लिखो ए और दो ए के बीच कितना, वन पॉइंट फाइव ए, यहाँ थ्री बाई टू ए लिख दो आप, ए और दो ए के बीच, ठीक है। तो इसके लिए देखो क्या होगा, जब हम three a by two put करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, पॉजिटिव, क्योंकि वन पॉइंट फाइव है, one point five minus one positive, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, तो देखो नेगेटिव और नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, तो y square equal to positive, then y equal to plus minus, जितना y प्लस आएगा उतना ही माइनस आएगा, ठीक है। तो आप सिंपल लिख सकते हो प्लस माइनस, जरूरी नहीं है हम पॉइंट की वैल्यू लिखें यहाँ पर, जितना प्लस का होगा उतना ही माइनस का होगा, ठीक है। और फिर इसके बाद आ जाओ आप अगले स्टेप के अंदर, टू ए और थ्री ए के बीच, यानी कि two point five, two point five को हम लिख सकते हैं five a upon two, two a और थ्री ए के बीच, ठीक है। तो अब देखो आप यहाँ पर पॉजिटिव आएगा, यहाँ पर नेगेटिव आएगा, यहाँ पर पॉजिटिव रहेगा, यहाँ पर भी पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि दो से ज़्यादा पुट कर रहे हैं हम। तो देखो एक नेगेटिव आ रहा है इसके अंदर, नेगेटिव आने का मतलब क्या होगा, इमेजिनरी, काल्पनिक। कहने का मतलब क्या है, दो ए और तीन ए के बीच में नहीं बनेगा, ठीक है। यानी कि जब हम टेबल बनाते हैं ना पॉइंट वाली, तो वहाँ बहुत बातें क्लियर हो जाती हैं। तो देखो आप ओरिजिन से नहीं जा रहा है ये, ठीक है। उसके बाद हमारे पास ए जीरो है, उसके बाद हमारे पास टू ए जीरो है, उसके बाद हमारे पास थ्री ए जीरो है एक्स एक्सिस के ऊपर। तो अभी देखो किस टाइप का रिजल्ट बना है हमारे पास कि जब हमने ए और दो ए के बीच की वैल्यू पुट की है तो प्लस माइनस, यहाँ जितना ऊपर होगा उतना नीचे होगा। और अगर हम टू ए और थ्री ए के बिटवीन वैल्यू पुट कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, इमेजिनरी। तो इसका मतलब क्या है, इस एरिया के अंदर नहीं बनेगा, काल्पनिक।
ठीक है। और उसके बाद अगर हम greater than three a put करें, तीन ए से बड़ा पुट करें, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी? देखो आप तीन ए से बड़ा पुट करते ये प्लस, ये प्लस, ये प्लस, ये प्लस, आप चार ए रख के देखो आप इसके अंदर ये भी प्लस आएगा, ये भी प्लस आएगा, ये भी प्लस आएगा, ये भी प्लस आएगा, तो y square equal to plus, then y equal to plus minus. तीन ए से बड़ी कोई भी टर्म पुट करेंगे, जितना प्लस का होगा उतना ही माइनस का। तो इसके बाद इसकी शेप ऐसी आएगी, जैसा ऊपर वैसा ही नीचे, बिकॉज प्लस माइनस। ठीक है, इसके बाद फिर आ जाओ आप, हाँ भाई x equal to zero put करना, x के स्थान पर जीरो पुट करिए आप, x के स्थान पर जीरो पुट करते अपॉन में जीरो हो गया, और अपॉन में जीरो होते ही क्या आएगा, प्लस माइनस इन्फाइनाइट, क्योंकि y square equal to infinite, then y equal to plus minus infinite. फिर आप पुट करो जीरो और ए के बीच, यानी कि a by two. Just idea लेना है अपने को, पॉइंट कैलकुलेट नहीं करने हैं, रफ आइडिया। तो ए बाई टू रखो आप, यानी कि आधा पुट करो आप, हाफ माइनस वन माइनस हो गया, फिर half minus three a minus हो गया, फिर half minus two a minus हो गया, कितने माइनस हो गए, तीन माइनस हो गए, और तीन माइनस का मल्टीप्लाई क्या होगा, minus, y square equal to minus, then y equal to imaginary. तो कहने का मतलब क्या है, जीरो और ए के बीच में नहीं बनेगा, समझ गए आप, जस्ट रफ आइडिया। अगर हम जीरो और ए के बीच पुट करते हैं काल्पनिक आ रहा है, अर्थात काल्पनिक का मतलब क्या होता है, रियल नहीं है, रियलिटी नहीं है, नहीं बनेगा। ओके, फिर आ जाओ आप नेगेटिव वाली साइड के अंदर, माइनस वाली साइड के अंदर। तो जैसे माइनस का ए पुट करें हम, जीरो से कम माइनस का ए, बस ये लास्ट पॉइंट है। माइनस ए रखते देखो क्या होगा, एक माइनस, दो माइनस, तीन माइनस, चार माइनस, और चार माइनस का मल्टीप्लाई क्या होता है, पॉजिटिव। ठीक है, तो y square equal to positive, then y equal to plus minus. आप इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, रख के देखो आप क्या बनेगा। ये तो हो गया a y square equal to a square, फिर यहाँ आएगा माइनस टू ए, फिर यहाँ आएगा माइनस फोर ए, अपॉन के अंदर आएगा माइनस ए, और मल्टीप्लाई में आएगा minus three a, minus a put करना। तो अब देखो चार माइनस का मतलब प्लस हो गया, और ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो गया ये, तो हमारे पास कितना आ रहा है, y square equal to eight a square by three, then y equal to कितना हो जाएगा, प्लस माइनस, ठीक है, हाँ भाई एट का under root two root two, a square का ए, थ्री का वन पॉइंट सेवन, ठीक है। और अब उसके बाद रूट टू क्या होता है, रूट टू होता है one point four into two कर दें टू पॉइंट एट हो जाएगा, ठीक है, अपॉन वन पॉइंट सेवन। ओके, तो कुल मिलाकर के हमारे पास ये कितना बनेगा, two point eight upon one point seven. Decimal को हटा दो आप, हटा सकते हैं तो अट्ठाईस बटा सतारह हो गया ये, ठीक है। तो क्या लिख सकते हैं इसको हम, इसको हम लिख सकते हैं one point something, one point something, कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी टर्म नहीं आएगी, ठीक है, एक पॉइंट चार या पाँच के आसपास, वन पॉइंट फोर ए लिख दो आप। तो मैंने जो प्लस माइनस वाले पॉइंट यहाँ लिखा नहीं, मैंने मैंने क्या बोला आपको, आप जस्ट आइडिया लो बस, यानी कि जब हम ए और दो ए के बीच की वैल्यू पुट कर रहे हैं, जितना ऊपर बनेगा उतना ही नीचे बनेगा। तो अब ऐसे देखो क्या होगा, जब हम माइनस ए पुट कर रहे हैं वाई कितना आ रहा है, प्लस और माइनस, अर्थात जितना एक्स अक्ष के ऊपर उतना ही नीचे, बिकॉज एक सिमेट्री है हमारे पास, ठीक है। और फिर उसके बाद क्षेत्र, रीजन, ये सिक्स नंबर पॉइंट होता है, ठीक है। अगर टेबल से समझ आ गया तो बहुत बढ़िया, नहीं तो ट्रेसिंग करने के बाद लिख देना आप, दो तीन लाइनें खाली छोड़ दो आप इसके अंदर, बाद में हम लिख देंगे, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से वैसे हम नेक्स्ट लिखो ट्रेसिंग, इसको अनुरेख करना है, इसको बनाना, ठीक है। तो ट्रेसिंग के लिए यही है आप, हाँ भाई, X axis and Y axis, एक बार मैं इस तरीके से बना दूँ इसको, फिर आपने टिप इसको हटा करके और इधर कर देंगे। तो ये हो गया एक्स और ये वाई, ये वाई डैश, ये ओरिजिन, ठीक है। तो हमारे पास क्लियर कट पॉइंट कौन सा है, देखो आप ए जीरो, इसको सपोज कर लो ये जीरो, फिर हमारे पास है थ्री ए जीरो, तो ए के बाद टू ए आएगा, फिर क्या आएगा थ्री ए आएगा, ठीक है। और उसके बाद two A, x equal to two A, y equal to plus minus infinite, तो इसका मतलब क्या है, ये जो लाइन है x equal to two A, इसको कर्व कहाँ पे टच करेगा, इनफाइनाइट के ऊपर, ऐसे डॉट डॉट करके छोड़ देना आप, अनंत स्पर्शी।
X बराबर टू ए, ठीक है। और उसके बाद यानी कि इस लाइन को कर्व ने कहाँ पे टच करना है, इनफाइनाइट के अंदर, डॉट डॉट के अंदर दो पॉइंट ले दो आप, जितना ऊपर उतना ही नीचे, ठीक है। फिर आ जाओ आप, हमें ए और दो ए के बीच ए बाई टू इमेजनरी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर ए बाई टू के ऊपर हमारे पास कितना आ रहा है, काल्पनिक, तो इसका मतलब क्या होगा, इस एरिया के अंदर कर्व नहीं बनेगा, ध्यान देना आप, यहाँ नहीं बनेगा इस एरिया के अंदर, ठीक है। और उसके बाद हमने क्या पुट किया, three A by two, three A by two के ऊपर कितना आ रहा है, प्लस माइनस, यानी कि वन पॉइंट फाइव ए के ऊपर जितना प्लस उतना ही माइनस, ऐसे। और इस पॉइंट में से जाएगा ये, क्योंकि ये पॉइंट हमारे पास आ रहा है कौन सा, ए कॉमा जीरो। तो यहाँ पर इसकी शेप किस टाइप की दिखाओगे आप, ऐसे डॉट डॉट से स्टार्ट कर दो, इस पॉइंट को कवर करते हुए ऐसे नीचे ले जाओ आप और इधर बना दो इस तरीके से, ठीक है। जैसा ऊपर वैसा ही नीचे, और इस पॉइंट के पास डॉट डॉट करते हुए छोड़ देना आपने। फिर आइए आप देखो यहाँ बनेगा नहीं क्योंकि इमेजिनरी आ रहा है, काल्पनिक आ रहा है इस एरिया के अंदर। फिर उसके बाद जब हमने दो ए और तीन ए के बीच में पुट किया है, देखो आप two point five A by two कितना आ रहा है इमेजिनरी, तो यहाँ नहीं बढ़ना है, ध्यान देना आप, काल्पनिक, ठीक है। फिर उसके बाद थ्री ए से बड़ा पुट कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, प्लस माइनस। इसके बाद क्या होगा, प्लस माइनस, जितना प्लस का उतना ही माइनस का, ठीक है। और इसके बाद फिर आइए आप, हमारे पास अनंत स्पर्शियाँ हैं और कौन सी, y इक्वल टू ए और y equal to minus A, उनको ही बना दो आप। Y इक्वल टू ए, इसको कर्व कहाँ पे टच करेगा, इनफाइनाइट के ऊपर, और y equal to minus A, इसको भी कहाँ पे टच करेगा, माइनस इन्फिनिटी के ऊपर, इसलिए मैंने इसको डॉट डॉट करके छोड़ दिया आगे, ठीक है। तो अब आप आइए, जैसे ही हम तीन ए से बड़ा पुट करते हैं कितना आ रहा है, प्लस माइनस, तो देखो आप प्लस माइनस, यहाँ भी प्लस माइनस, यहाँ भी प्लस माइनस, लेकिन इनसे बाहर नहीं जाएगा क्योंकि इनको टच करेगा लास्ट में जाकर के, बिकॉज ये इसकी अनंत स्पर्शियाँ हैं, इनको कहाँ पे मिलेगा, अनंत के ऊपर। तो आप लोगों ने क्या करना है, ऐसे इन पॉइंट्स को कवर करते हुए ऐसे नीचे बना दो आप, और लास्ट में ऐसे डॉट डॉट करके यहाँ पर इसको छोड़ देना आप, ओके।
तो ये कौन सी लाइन है, ये y इक्वल टू ए है और ये क्या है, y equal to minus a, अनंत स्पर्शी, अनंत के ऊपर टच करना। फिर आ जाओ आप नेगेटिव वाली साइड के अंदर, माइनस वाली साइड के अंदर। तो देखो जब हमने माइनस का ए पुट किया है तो y की वैल्यू क्या आई थी, टेबल देखना आप, क्योंकि यहाँ से मैंने एक बॉक्स को हटाया था। Y हमारे पास आया था प्लस माइनस, तो इसका मतलब क्या हुआ, कितना आया था प्लस माइनस, ए से बड़ा, तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट क्या होगा, इस लाइन से ऊपर बनेगा और इस लाइन से नीचे बनेगा, क्योंकि ए से ऊपर, और एक्स अक्ष के रिस्पेक्ट सिमेट्री है, जैसा यहाँ बनेगा वैसा ही नीचे बनेगा। देखो आप, ये मेरे पास ये स्केल है देसी, ठीक है, देखो आप यहाँ से जितना ऊपर और उतना यहाँ से नीचे, ये शेप रहेगी। और इस लाइन को कहाँ पे टच कर रहा है, इन्फिनिटी के ऊपर, ये इसकी अनंत स्पर्शी है वाई एक्सिस, इसको डॉट डॉट से शो कर दो आप। तो फिर आप इसकी शेप कैसे दिखाओगे, यहाँ से डॉट डॉट में करते हुए कर्व को इस तरीके से लेके आना है। और आगे ये लाइन भी क्या है, देखो आप, अनंत स्पर्शी है, इसको भी कहाँ पे टच करेगा, इन्फिनिटी के ऊपर। और ऐसे ही फिर यहाँ पर आ जाओ आप, जैसा एक्स अक्ष के ऊपर वैसा ही एक्स अक्ष के नीचे, और इस लाइन को भी क्या करना है आपने, डॉट डॉट से दिखा दो आगे ऐसे, क्योंकि इसकी अनंत स्पर्शी है। तो प्लीज़ डॉट डॉट से स्टार्ट करते हुए और इधर भी डॉट डॉट से कर्व को मिला देना आपने। तो ये इस वक्र का डायग्राम है, इस तरीके से इसकी हम ट्रेसिंग करते हैं। ओके, और अब एरिया के अंदर क्या लिख सकते हो आप, मैंने क्या बताया था एरिया का मतलब क्या होता है, जैसे मेरा घर है किसी कॉलोनी में है, उसके आसपास कोई टेम्पल है, उसके आसपास कोई गुरुद्वारा है या कोई और माइलस्टोन है, तो आप ये बता सकते हो रीजन के अंदर। तो इस रीजन के अंदर आप, आप क्या लिखोगे, यहाँ नहीं बन रहा, यहाँ नहीं बन रहा, ये चीज़ लिख दो आप, ठीक है। नंबर एक, जीरो जीरो एवं ए जीरो के बिटवीन कर्व नहीं बनेगा। उसके बाद हम क्या लिख सकते हैं, टू ए कॉमा जीरो और थ्री ए कॉमा जीरो के बीच में नहीं बनेगा, ये चीज़ें लिखो आप, two a comma zero and three a comma zero के बीच में दिया गया वक्र नहीं बनेगा। और फिर क्या लिख सकते हो आप, ठीक है, वाई एक्सिस के राइट हैंड साइड के अंदर इन दोनों अनंत स्पर्शियों के बीच में नहीं बन रहा, ऐसा लिख सकते हो आप। तो लिख दो number second, in the right hand side of y axis, in right hand side of y axis curve is does not exist between y equal to minus a to y equal to plus a.
Does not exist in y equal to minus a to y equal to plus a. Okay, यानी कि जो इस डायग्राम के अंदर आपको दिख रहा है वो आप लिख सकते हो इसके बारे में, इस एरिया के अंदर, और बातें भी लिख सकते हो आप दो, ठीक है, बस दो तीन पॉइंट बहुत होते हैं इसके अंदर। ओके, मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल KSD Maths Classes को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.